Hello friends, welcome all of you on Quality and Facts. Friends, आज की इस वीडियो में माओ जेडोंग को आपके सामने लेके आया हूं। इन्हें माओ-त्से-तुंग भी कहा जाता है। इस वीडियो के अंदर ना केवल हम माओ जेडोंग को पढ़ने वाले हैं, बल्कि माओ जेडोंग की फिलॉसफी, जिसे आगे चलकर माओवाद के नाम से, Maoism के नाम से जाना जाता है, इसको भी इसी वीडियो में हम समझेंगे। तो इस वीडियो को मैंने कम से कम 5 बुक कंसल्ट करके बनाया है। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करना। तो माओ जेडोंग कौन थे, सभी को क्लियरिटी है। माओ जेडोंग चाइना के एक प्रमुख साम्यवादी नेता थे, लेकिन कंफ्यूजन की बात यह है कि लोग इन्हें मार्क्सिस्ट बोल लेते हैं कि माओ एक मार्क्सिस्ट थिंकर है। ये बिल्कुल गलत है। माओ माओवादी चिंतक है, ना कि मार्क्सवादी चिंतक। हालांकि ये मार्क्सवाद से प्रभावित थे, लेकिन इन्होंने मार्क्सवाद को बिल्कुल बदलकर मार्क्सवाद का एक चाइनीज एडिशन लाया, जिसे Maoism कहा गया। तो पहली बात यहाँ पे क्लियर हो गई, माओ एक साम्यवादी चिंतक है, ना कि मार्क्सवादी। और माओ की अपनी एक बड़ी फिलॉसफी है जिसे माओवाद के नाम से जाना जाता है। अब माओवाद की समस्या इंडिया में भी बहुत है। Maoism को नेगेटिव लिया जाता है, उसके क्या कारण है उसको भी इस वीडियो में समझेंगे। सबसे पहले कंटेंट आपके सामने मैं बता दूं इस वीडियो में हम क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम माओ के लाइफ स्केच को देखेंगे, उनकी जीवनी को समझेंगे। उसके बाद उनकी राइटिंग्स क्या क्या रही, उनके ऊपर इन्फ्लुएंसेस किन किन परिस्थितियों के रहे और किन किन थिंकर्स के उनके ऊपर इन्फ्लुएंसेस रहे। उसके बाद हम देखेंगे थ्योरीज। ये जितनी भी थ्योरीज है ये माओवाद की प्रमुख थ्योरीज है, इन्हीं से माओवाद का निर्माण होता है। माओ के जितने भी विचार है उनको जब हम कलेक्ट करते हैं, एक जगह पे जब उनको रखते हैं, तो वो माओवाद बन जाती है, माओ की फिलॉसफी या फिर माओ की आइडियोलॉजी। इसमें थ्योरी ऑफ वॉर को देखेंगे, theory of power, theory of revolution, cultural revolution की उनकी क्या धारणा थी, new democracy, democratic dictatorship, democratic centralism, theories of great leaps, theories of human worship और फ्रीडम के ऊपर इनके विचारों को देखेंगे। फ्रीडम ऑफ थॉट के बाद थ्योरी ऑफ इंपीरियलिज्म, साम्राज्यवाद के बारे में विचार, और सबसे लास्ट में हम देखेंगे थ्योरी ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन। कॉन्ट्राडिक्शन का इनका जो सिद्धांत है, अंतर्विरोधों का सिद्धांत, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मार्क्सिज्म में इसी के द्वारा इन्होंने चेंज लाया था।
दोस्तों साथ ही साथ आपको ये श्योरिटी दूंगा, अगर आपने मेरी ये वीडियो कंप्लीट देख ली और इसके नोट्स बना लिए तो इसके बाहर आपको कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसके अंदर मैक्सिमम टोटल कॉन्सेप्ट मैंने कवर किए हैं और मैक्सिमम फैक्ट कवर किए हैं। इसके बाहर अगर कोई फैक्ट बचते हैं तो मेरी जो वन लाइनर क्वेश्चंस की पीडीएफ है उसके अंदर सारे के सारे फैक्ट कवर है। तो सबसे पहले हम शुरू करने वाले हैं माओ जेडोंग या माओ-त्से-तुंग के पीरियड से, उनके लाइफ स्केच से। दोस्तों माओ का जो जन्म है वो 26 दिसंबर 1893 को मध्य चीन के हुनान प्रांत में शाओवान, अब कई जगह पे शाओवान लिखा है, कई जगह पे शाओशान, तो आप दोनों ये एक ही है, शाओवान गांव में एक निर्धन किसान के घर में हुआ। दोस्तों 7 वर्ष की आयु में इन्हें कृषि कार्यों में लगा दिया गया, जिसमें उन्होंने उस टाइम के फ्यूडल सिस्टम को समझना शुरू किया। उन्हें ये बात उसी टाइम से समझ आने लगी कि किस प्रकार से कृषकों का शोषण किया जा रहा है फ्यूडल सोसाइटी के अंदर, और कृषक क्योंकि मजबूर थे, उनकी मजबूरी का फायदा उठाया जा रहा था, इसका इनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। और आगे इन्होंने जो कम्युनिस्ट क्रांति की रूपरेखा है वो कृषक आंदोलन के ऊपर तय की, यहीं से इनके ऊपर ये प्रभाव पड़ा था। ठीक है फ्रेंड्स, माओ के जीवन के घटना क्रम से आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि किन किन थिंकर्स का उनके ऊपर प्रभाव पड़ा और किस प्रकार से इवोल्यूशन होता है उनके कम्युनिस्ट विचारों का। तो दोस्तों 1893 में उनका जन्म होता है और 7 वर्ष की आयु में सन 1900 में वो एग्रीकल्चर से जुड़ जाते हैं। 1901 में एक साल बाद 8 साल की एज में एक प्राइवेट टीचर उनके लिए हायर किया जाता है उनको पढ़ाने के लिए। लेकिन 12 वर्ष की आयु में सन 1905 में उन्हें शिक्षा से अलग कर दिया जाता है, उनकी पढ़ाई छूट जाती है और वो दोबारा से कृषि के काम में लग जाते हैं। लेकिन माओ मानने वाले नहीं थे, उनके अंदर पढ़ाई से रिलेटेड बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षा थी। तो 14 साल की एज में उन्होंने दोबारा से पढ़ाई शुरू कर दी और बचपन में ही उनके ऊपर दो संवादों का, या आप बोल सकते हैं दो उपन्यासों का प्रभाव पड़ा। ठीक है, ये दो उपन्यास थे, the romance of the monkey water margin, the romance of the monkey water margin, और दूसरा था the romance of the three kingdoms. इन दोनों उपन्यासों का बहुत ज़्यादा इनके ऊपर प्रभाव पड़ा था। बाद में इन्होंने इससे बहुत कुछ अपनाया है।
14 वर्ष की आयु में ही इनकी शादी कर दी गई थी, लेकिन किन्हीं कारणों से वो शादी ज़्यादा टाइम टिकी नहीं और जल्दी ही डाइवोर्स हो जाता है। 1911 में, 1911 आपको पता है चाइनीज रेवोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। 1911 चीन में एक क्रांति हुई जिसके नेता सन्यात सेन थे और सन्यात सेन ने चीन के अंदर जो अस्त व्यस्त सिस्टम था उसको ख़त्म करके एक स्थायी शासन वहाँ पे लाने की कोशिश की। ये क्रांति उनके जीवन पे इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा। वो एक पहाड़ी पे खड़े थे और पहाड़ी पे खड़े होके वो पूरा रेवोल्यूशन क्रांति नीचे देख रहे थे, किस प्रकार से गोरिल्ला युद्ध के द्वारा वो क्रांति हुई थी और गोरिल्ला युद्ध इन्होंने इसी क्रांति से अपनाया था। और दोस्तों इस क्रांति की शुरुआत वुहान शहर से हुई थी। वुहान वही जहां से कोरोना की शुरुआत हुई है। दोस्तों इसी वर्ष माओ ने क्या किया, माओ ने मिलिट्री ट्रेनिंग ज्वाइन कर दी। एक हिसाब से चाइना के अंदर मिलिट्री ट्रेनिंग कंपलसरी थी, तो इन्होंने मिलिट्री ट्रेनिंग ली और अगले ही साल, एक साल बाद इन्होंने क्या है, मिलिट्री को छोड़ दिया। और इनका जो 19 साल की एज में 1912 में सोशलिस्टिक पार्टी की ओर रुझान बढ़ने लगा। उस टाइम सोशलिस्टिक पार्टी के जो नेता होते थे वो च्यांग कांग हू होते थे, च्यांग कांग हू। इनकी इन्होंने बहुत ज़्यादा प्रशंसा की और सोशलिस्टिक पार्टी की इन्होंने बहुत ज़्यादा प्रशंसा की। 1918 में 25 साल की एज में इन्होंने अपनी हायर एजुकेशन कंप्लीट की और उसके तुरंत बाद इन्होंने एक लाइब्रेरी ज्वाइन की और वहाँ पे चीफ लाइब्रेरियन यानी मुख्य लाइब्रेरी अध्यक्ष ये बन गए। और सन 1920 में ये रशियन मार्क्सिज्म से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए। रशियन मार्क्सिज्म, रूसी क्रांति जो हुई, रूसी क्रांति के बाद ये लेनिन की पॉलिसीज से बहुत ज़्यादा प्रभावित 1920 तक, और इन्होंने लेनिन की जो थिंकिंग थी और मार्क्सिस्ट फिलोसॉफी को इन्होंने पढ़ना शुरू किया। इसी बीच इन्होंने बहुत से चिंतकों को पढ़ना शुरू किया, जिनमें से माओ के ऊपर नेपोलियन, पीटर महान जैसे महान महापुरुषों का प्रभाव पड़ा। और 1911 की जो क्रांति हुई थी, जो वुहान से शुरू हुई थी, उसे यांगशा क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, जिसका इनके जीवन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। 1921 के बाद इनका राजनीतिक जीवन शुरू होता है, जब इन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी का संधाई सेशन को ज्वाइन किया था, उसमें इन्होंने भाग लिया था और इसी सेशन के अंदर इन्हें कम्युनिस्ट पार्टी का सेक्रेटरी बनाया गया था हुनान स्टेट के लिए। हुनान स्टेट जहां के ये रहने वाले थे, वहां पे इन्हें सेक्रेटरी बनाया गया कम्युनिस्ट पार्टी का।
1925 के अंदर एक घटना घटती है, सन्यात सेन की डेथ हो जाती है और सन्यात सेन की डेथ के बाद चियांग काई शेक प्रेसिडेंट बन जाते हैं कुओमिंतांग पार्टी के। कुमिंतांग या कुओमिंतांग पार्टी से कहा जाता है और यही पार्टी रूल कर रही थी 1911 से लेके 1949 तक। 1949 में इसी के खिलाफ विद्रोह किया था माओ ने और इसको वहां से भगा दिया था। ठीक है, तो 1925 में जैसे ही सन्यात सेन की डेथ होती है, चियांग काई शेक एक अथॉरिटेरियन नेता बनकर उभर कर सामने आता है। वो उग्र राष्ट्रवादी था और उसने अपना प्रमुख लक्ष्य बनाया साम्यवादियों को जड़ से उखाड़ देना, उनका नरसंहार करना। ठीक है, कम्युनिस्टों पर जब अत्याचार किए गए तो जान बचाकर कम्युनिस्टों को वहां से भागना पड़ा। माओ भी वहां से भाग गए और दूर दराज देहाती गांव में ये चले गए और वहां पे इन्होंने क्रांति के लिए कृषकों को, एग्रीकल्चर से जुड़े हुए व्यक्तियों को इकट्ठा करना शुरू किया और उनके संगठन बनाने शुरू किए। और जहां पे ये रह रहे थे वो चांगशा स्टेट था। चांगशा स्टेट में इन्होंने क्रांति करने की कोशिश की जो कि असफल रही, लेकिन चांगशा स्टेट जो था उसके कुछ भागों पर कम्युनिस्टों का नियंत्रण हो गया और वहां पे उन्होंने चीन की अपनी एक सरकार बनाई। ठीक है, और जिसका नाम इन्होंने रखा रिपब्लिक चाइनीज सोवियत या सोवियत चाइनीज रिपब्लिक के नाम से इन्होंने स्टेट बनाया चाइना के अंदर, जो कि चांगशा स्टेट में 1927 में स्थापित किया गया और माओ इसके पहले प्रेसिडेंट बनाए गए। उसके बाद इन्होंने पूरे चाइना को अपने कंट्रोल में लाने के लिए और चियांग काई शेक से मुक्ति दिलाने के लिए मजदूरों को इकट्ठा करना शुरू किया, जिसके लिए सन 1934 में इन्होंने लॉन्ग मार्च शुरू किया। लॉन्ग मार्च के बारे में आप एक बार पढ़ लीजिएगा, गूगल कर लीजिएगा। इसमें 1,30,000 कृषकों को इन्होंने ट्रेनिंग दी और सैनिक इन्होंने बनाया और इन्होंने चियांग काई शेक की कुओमिंतांग पार्टी को उखाड़ने के लिए योजनाएं बनाई इस लॉन्ग मार्च के तहत। इसे हिंदी में दीर्घ कूच कहा जाता है। दोस्तों यहाँ पे एक चीज नोट करने लायक है, 1932 के अंदर जापानीज ने क्या है, मंचूरिया के ऊपर अटैक कर दिया और मंचूरिया को अपने कब्जे में ला दिया। अब दोस्तों ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर की पृष्ठभूमि यहां पे तैयार हो रही है। एशिया के अंदर जापान, जापान के अंदर राजतंत्र था और यूरोप के अंदर दो कंट्री और थी जो कि एक्सिस पार्टी थी। एक्सिस पार्टी के अंदर जर्मनी के अंदर हिटलर और इटली के अंदर मुसोलिनी तानाशाह थे। ये तीनों देश क्या चाहते थे, पूरे विश्व को अपने कंट्रोल में करना चाहते थे, अपना साम्राज्य स्थापित करना चाहते थे। तो जापान ने क्या किया, जापान ने अटैक कर दिया सीधा मंचूरिया के ऊपर और चाइना का बहुत सारा हिस्सा जापान ने अपने कब्जे में ले लिया। अब देखो उस टाइम कुआमिंतांग पार्टी वहां पे थी, चियांग काई शेक उसका प्रमुख था, वो मंचूरिया को नहीं बचा पाया जापान से, तो वहां पे गृह युद्ध छिड़ गया चाइना के अंदर कि भाई हमारा शासक तो बड़ा कमजोर है, ये तो मंचूरिया को भी नहीं बचा पाया। तो मजबूरन चियांग काई शेक को क्या करना पड़ा, कम्युनिस्टों के साथ समझौता करना पड़ा कि आप प्लीज जापान को हराने के लिए हमारी मदद कीजिए। तो कम्युनिस्ट भी मान गए कि हम तैयार हैं, हम जापान को पीछे हटाने के लिए तैयार हैं, आप हमें थोड़ी बहुत फैसिलिटी दे दीजिए। तो इस बारे में कुओमिंतांग पार्टी सहमत हो गई कि हम भी आपको थोड़ी बहुत सपोर्ट करेंगे। उससे होता क्या है, जो माओ थे, माओ ने चाइनीज को तो पीछे, जापानीज को तो पीछे हटाया, लेकिन साथ ही साथ जो मदद, जो हथियार जापान को हराने के लिए मिल रहे थे, माओ ने उसको एकत्रित करना शुरू कर दिया, अपने पास इकट्ठा करना शुरू कर दिया और उसको बाद में कुओमिंतांग पार्टी के खिलाफ यूज किया और जिससे कुओमिंतांग सेना को पीछे हटना पड़ा। हार जाती है कुओमिंतांग पार्टी 1949 के अंदर और भागकर वो फार्मोसा टापू पे चली जाती है। फार्मोसा टापू जो कि चीन के अंदर ही है, लेकिन उसके ऊपर शासन होता था अमेरिका का, उसको हम बाद में पढ़ेंगे।
और दोस्तों 1946 के बाद डायरेक्ट वॉर शुरू हो गया था कुओमिंतांग पार्टी और कम्युनिस्ट के बीच। 1 अक्टूबर 1949 को चाइनीज रेवोल्यूशन होती है और चाइना से कुओमिंतांग पार्टी को उखाड़ कर फेंक दिया जाता है और वो फार्मोसा टापू पे चली जाती है। लेकिन चियांग काई शेक फार्मोसा टापू पर भी चाइनीज जो सल्तनत थी, सल्तनत तो नहीं, चाइनीज जो साम्राज्य था, चाइनीज साम्राज्य का प्रमुख बना रहता है। और सन 1972 तक ये फार्मोसा टापू पे जो चियांग काई शेक था उसको स्थायी सदस्यता मिली हुई थी यूएनओ के अंदर। 1972 के बाद जो चाइनीज रिपब्लिक है, कम्युनिस्ट पार्टी जो कि कम्युनिस्ट चाइना है, उसको 1972 में यूएनओ की सदस्यता मिलती है जब चियांग काई शेक की डेथ हो जाती है।
दोस्तों चीन का पूरा नाम है पीआरसी। चीन का पूरा नाम क्या है? PRC, People Republic of China. और इसकी स्थापना माओ ने 1 अक्टूबर 1949 के अंदर की थी। उसके बाद वो कुछ टाइम के लिए माओ मॉस्को चले गए थे और वापस आकर इन्होंने देश की बागडोर संभाली। और 1958, ये डेट आपने बिल्कुल याद रखनी है, 1958 में उन्होंने राष्ट्राध्यक्ष का पद लिउ शाओची को सौंप दिया और खुद उन्होंने क्या कर दिया, एक हिसाब से वहां से राजनीति उन्होंने छोड़ दी डायरेक्ट, लेकिन इनडायरेक्टली वो चाइना की बागडोर अपने हाथ में लिए हुए थे। डायरेक्टली उन्होंने छोड़ दी, लेकिन इनडायरेक्टली सारा का सारा उनके हाथ में था और वो ही आदेश दे रहे थे कि किस तरीके से चाइना को ये सतत क्रांति जारी रखनी है।
1966 में इन्होंने सांस्कृतिक क्रांति का सफल नेतृत्व किया। 1958 की अगर बात करें तो 1958 में इन्होंने लंबी छलांग का सिद्धांत भी दिया था, या लंबी छलांग इनका एक प्लान था वो भी किया था। और दोस्तों इन्होंने अपने कार्यकाल में अपने विरोधियों को, जितने भी विरोधी थे उन सबको इन्होंने मौत के घाट उतार दिया और 9 सितंबर 1976 को इनकी डेथ हो जाती है। तो ये था इनका पूरा का पूरा जीवन चक्र। अब पढ़ते हैं इनकी फेमस राइटिंग को, इनकी जो प्रमुख राइटिंग्स है।
फ्रेंड्स, माओ की 5 प्रमुख रचनाएं हैं। इसके अलावा इन्होंने काफ़ी लेख भी लिखे हैं पत्रिकाओं में। इनकी जो 5 प्रमुख रचनाएं हैं वो है ऑन कॉन्ट्राडिक्शन, जो कि एक लेख था 1937 के अंदर इन्होंने लिखा। उसके बाद second book new democracy, democracy के बारे में इनके विचार, ये डेमोक्रेसी किस प्रकार की चाहते थे, ये सारा इसके अंदर आपको मिल जाएगा। तीसरी बुक है ऑन कोलिशन गवर्नमेंट 1945 में लिखी। The present position and the task ahead 1947, the people's democratic dictatorship इन्होंने 1949 में लिखी। दोस्तों, इसके अलावा माओ के विचारों को selected works of Mao Tse-tung और selected readings of Mao Tse-tung में भी संकलित किया गया है। इन दो बुक्स के अंदर भी इनके टोटल विचारों को आप पढ़ सकते हैं। और माओ ने 1956 में 10 महान संबंधों पर, ये 10 महान संबंध टॉपिक है, 10 ग्रेट रिलेशंस के ऊपर इन्होंने अपना भाषण दिया था। फ्रेंड्स, यहाँ तक माओ की जीवनी को हमने समझ लिया, उनकी राइटिंग को, उनके ऊपर इन्फ्लुएंसेस किन किन चिंतक के थे वो सारा हमने देख लिया। अब बात करते हैं माओ की थ्योरीज को। माओ की जितनी भी थ्योरीज है उसी को माओवाद कहा जाता है। That's mean अब हम शुरू करने वाले हैं माओवाद को कि आखिर माओवाद है क्या। सबसे पहले हम इसमें देखेंगे थ्योरी ऑफ वॉर, युद्ध का इनका सिद्धांत। तो माओ युद्ध का समर्थन करता है और उसका मानना है कि युद्ध और शक्ति का प्रयोग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसको आप ऐसे समझिए, उन्होंने बोला है कि जिस प्रकार नेशनल इंडिपेंडेंस के लिए युद्ध की ज़रूरत पड़ती है, हिंसा की ज़रूरत पड़ती है, वैसे ही इंटरनेशनल लेवल पर अगर हमें साम्यवाद की स्थापना करनी है तो वहाँ पे भी युद्ध की ज़रूरत पड़ेगी, हिंसा की ज़रूरत पड़ेगी। अब नेशनल लेवल पे कैसे इन्होंने कुआमिंतांग सरकार को कैसे हराया, हिंसा के द्वारा, युद्ध के द्वारा। वैसे ये बोलते हैं अगर हमें इंटरनेशनल लेवल पर साम्यवादी सरकारों की स्थापना करनी है तो वहां पे भी हमें क्या है, युद्ध करने पड़ेंगे। और युद्धों को इन्होंने दो भागों में बांटा है, एक इन्होंने बोला क्रांतिकारी युद्ध और दूसरा है क्रांति के विरुद्ध युद्ध। क्रांतिकारी युद्ध जो माओ ने किया था कुओमिंतांग सरकार के खिलाफ, और क्रांति के खिलाफ युद्ध किया था कुओमिंतांग सरकार ने। तो दो प्रकार के युद्ध हमेशा हिस्ट्री में भी देखे गए हैं। दोस्तों, इन्होंने क्रांतिकारी युद्धों का समर्थन किया है और उसे बहुत ही पवित्र मानते हैं। पवित्र क्यों मानते हैं? क्योंकि जो क्रांतिकारी युद्ध होते हैं वो शोषणकारी व्यवस्था के खिलाफ होते हैं। जैसे कि चाइना में फ्यूडलिज्म था, फ्यूडलिज्म के खिलाफ जो युद्ध लड़ा, क्रांतिकारी युद्ध लड़ा, उसे इन्होंने पवित्र माना है।
दोस्तों, यहाँ पे इन्होंने एक बहुत ही भयानक बात कही जो कि कभी भी नहीं होनी चाहिए। इन्होंने बोला कि जो युद्ध है वो साम्राज्यवादी और पूंजीवादी ताकतों का विनाश करता है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो हुआ था उसने रूसी क्रांति की भूमिका को तैयार किया था, और सेकंड वर्ल्ड वॉर से क्या होता है, सेकंड वर्ल्ड वॉर से चीन की क्रांति का आधार तैयार हुआ जो कि 1949 में हुई। और ये बोलते हैं तीसरा विश्व युद्ध साम्यवाद की स्थापना करेगा और पूंजीवाद को ये नष्ट कर देगा। प्रथम दो विश्व युद्धों में साम्राज्यवाद और पूंजीवाद को पंगु बना दिया है। इसीलिए इन्होंने क्या बोला था, पाश्चात्य देश कागजी शेर है, मात्र पेपर टाइगर बनकर रह गए हैं, क्योंकि first world war and second world war के अंदर पूंजीवाद और साम्राज्यवाद जो कि पश्चिमी देशों का एक महान अस्त्र हुआ करता था वो खत्म हो चुका है। इसीलिए वो क्या बन चुके हैं, कागजी शेर।
लेकिन जो ये तीसरे विश्व युद्ध की बात करते हैं वो बहुत ज़्यादा गलत है। तीसरे विश्व युद्ध से ये जो साम्यवाद की स्थापना करना चाहते हैं वो बहुत ही ज़्यादा भयानक और गलत है। साथ ही एक बात ये और बोलते हैं कि साम्यवादी देशों को चाहिए कि साम्यवादी देश पूंजीवादी देश में गृह युद्ध को भड़काए और वहां पे गृह युद्ध इतना ज़्यादा भड़काए कि वहां की सरकार को वहीं के लोग गिरा दे। तो फ्रेंड्स, ये था माओ का युद्ध का सिद्धांत, theory of war. I hope आपको ये क्लियरली समझ आ गया होगा।
दोस्तों, माओ का जो शक्ति का सिद्धांत है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है और यही माओवाद का बेसिक या फिर नींव मानी जाती है माओवाद की। माओ की एक कोटेशन है, शक्ति बंदूक की नली से निकलती है, शक्ति बंदूक की नली से निकलती है। और यही कारण है कि बहुत सारे देशों में कुछ लोगों ने अपने अधिकारों को प्राप्त करने के लिए बंदूकें उठा ली। वो आप नक्सलवादी आंदोलन ले लो भारत का, भारत में जितने भी नक्सलवादी है जितने भी माओवादी हैं उन्होंने क्या किया, बंदूकें उठा ली और शक्ति के दम पे उन्होंने अपने अधिकारों को प्राप्त करने की कोशिश की। तो शक्ति का जो कॉन्सेप्ट है वही माओवाद का बेसिक कॉन्सेप्ट है। पावर को ही ये सब कुछ मानते हैं। माओ-त्से-तुंग शक्ति के महान उपासक थे। उन्होंने 1911 की यांगशा क्रांति में प्रयुक्त शक्ति का व्यावहारिक प्रयोग अपनी आंखों से देखा था और उन्होंने सामंतवादी व्यवस्था में जमींदारों द्वारा किस प्रकार से कृषकों का शोषण किया जा रहा है शक्ति के आधार पर, वो भी इन्होंने अच्छी तरह से बचपन में ही एनालाइज कर दिया था कि कितना इंपॉर्टेंट है शक्ति। 1949 में जो चीनी गणराज्य की इन्होंने स्थापना की वो भी शक्ति के दम पे की, यानी इन्होंने क्या है, आर्म्ड फोर्सेस अपनी तैयार की और फोर्सेस के दम पे, शक्ति के दम पे इन्होंने चाइना को आज़ाद किया और चाइनीज गणतंत्र की स्थापना की। 1966 की जो इनकी सांस्कृतिक क्रांति है उसको भी सफल बनाने के लिए, कल्चरल जो रेवोल्यूशन है उसको भी सफल बनाने के लिए इन्होंने पावर का सहारा लिया, शक्ति का सहारा लिया। जो लोग सांस्कृतिक क्रांति को नहीं मान रहे थे उन लोगों को इन्होंने खत्म कर दिया पावर के दम पे, फोर्सेस के दम पे। माओ का मानना था कि मनुष्य को शक्ति के प्रयोग से ही बदला जा सकता है, यानी जितने भी मनुष्य के जो भी विचार है ना उसको शक्ति के दम पर ही बदला जा सकता है। इसीलिए उन्होंने क्या बोला, राजनीतिक शक्ति बंदूक की नली से उत्पन्न होती है, इसलिए उसे सैनिक शक्ति से पृथक नहीं किया जा सकता। अर्थात सैनिक शक्ति व राजनीतिक शक्ति में गहरा संबंध होता है। अब ये बोलते हैं शक्ति क्या है, बंदूक की नली से निकलती है, इसलिए राजनीति और पावर को अलग नहीं किया जा सकता है। जिसके पास पावर होगी उसी के पास सत्ता होगी। कहने का मतलब है जिसके पास शक्ति होगी उसी के पास शासन होगा, नहीं तो आपको उखाड़ के फेंक दिया जा सकता है अगर आपके पास शक्ति नहीं होती है।
तो यहाँ पे एक चीज नोट करने के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इन्होंने बोला कि आर्थिक परिस्थितियां सब कुछ नहीं है, विचार महत्वपूर्ण होते हैं, आइडिया महत्वपूर्ण होता है। लाइक हीगल जैसे बात कर रहे थे कि आइडिया प्रमुख है, वैसे ही माओ भी कहते हैं कि विचारों से समाज का निर्माण होता है, ना कि आर्थिक परिस्थितियों से। और विचारों के बाद इन्होंने सैनिक शक्ति को महत्व दिया। पहली शक्ति कौन सी है? आइडिया की पावर। आइडियाज अगर आपके बेटर है, कल्चरली अगर आप रिच हो, उसके बाद जरूरी होती है सैनिक शक्ति, ठीक है। और इन्होंने लिखा है everything can be won by the gun,
माओवाद का यह प्रमुख जो सेंटेंस है वो है everything can be won by the gun, यानी बंदूक से सब कुछ जीता जा सकता है। इसीलिए नक्सलवादियों ने हथियार उठा लिए, भारत के माओवादियों ने हथियार उठा लिए और लोगों को बंदूक के दम पर अपनी अधिकार प्राप्त करने की कोशिश की, जो कि बिल्कुल गलत है माओवाद के अंदर। I hope आप शक्ति सिद्धांत को अच्छे से समझ गए। पावर के ये बहुत बड़े उपासक थे और पावर के दम पे ही पूरी दुनिया को, सामाजिक व्यवस्था को, आर्थिक व्यवस्था को, राजनीतिक और विचारों तक को बदलने के लिए ये बात करते थे। अब देखते हैं इनका अगला कॉन्सेप्ट
जो है थ्योरी ऑफ रेवोल्यूशन यानी क्रांतियों का सिद्धांत।
माओ की क्रांति का सिद्धांत का जो आधार है, बेस है, वो है मार्क्सवाद और लेनिनवाद। मार्क्स ने जो थ्योरी दी थी और लेनिन ने जो प्रैक्टिकल में किया, वही माओ की क्रांति का आधार है। और माओ सशक्त क्रांति को उतना ही महत्व देता है जितना कि मार्क्स और लेनिन ने दिया था। लेकिन क्रांति के सिद्धांत में माओ ने दो चीजें जोड़ी है और उसको व्यवहारिक रूप दिया है। उसने क्रांति को दो प्रकार का बताया है। क्रांति को इसने दो भागों में बांटा है। पहली है राष्ट्रवादी क्रांति और दूसरी है लोकतांत्रिक क्रांति। राष्ट्रवादी क्रांति को इन्होंने क्या बोला? राष्ट्रवादी क्रांति वो क्रांति है जिसमें बाहरी देशों को भगाया जाएगा। जैसे कि इंडिया ने इंग्लैंड को भगाया था तो वो राष्ट्रवादी क्रांति थी। तो राष्ट्रवादी क्रांति वो है जिसमें साम्राज्यवादी ताकतों को देश से बाहर खदेड़ा जाएगा। और दूसरी क्रांति इन्होंने बोला लोकतांत्रिक क्रांति। लोकतांत्रिक क्रांति का मतलब है जो देश के अंदर सामंतवादी प्रथा है, देश के अंदर जो जागीरदार है, सामंतवाद है, फ्यूडल है, क्योंकि वो लोगों का खून चूस रहे हैं। जब लोगों द्वारा उन फ्यूडल को, जमींदारों को भगाया जाएगा, मारा जाएगा, तो उसे इन्होंने कहा लोकतांत्रिक क्रांति। दोनों क्रांतियां एक दूसरे के साथ इंटर रिलेटेड है। माओ कहते हैं जब तक साम्राज्यवाद को उखाड़ कर फेंका नहीं जाता, यानी बाहरी देश जो भी है, यूरोपियन देश, जब तक उन्हें उखाड़ कर फेंक नहीं दिया जाता तब तक सामंतवादी जमींदारों के अत्याचारों का अंत भी संभव नहीं है, क्योंकि यही साम्राज्यवादी है जो सामंतों की सहायता करते हैं। इसी तरह साम्राज्यवादी शासन का अंत करने के लिए शक्तिशाली सैनिक टुकड़ियों का गठन नहीं किया जा सकता जब तक सामंतवादी यानी जमींदारी प्रथा का अंत नहीं किया जा सकता। अब यहां पे देखो, क्योंकि साम्राज्यवादी जो ताकतें हैं वो फ्यूडल का साथ दे रही है और फ्यूडल की वो रक्षा कर रही है, और फ्यूडल क्योंकि कृषकों को, आम आदमियों को अपने कंट्रोल में रखी हुई है, इसीलिए सैनिक टुकड़ियों का भी निर्माण नहीं किया जा सकता। यानी दोनों को एक साथ हमें खत्म करना पड़ेगा।
और जब इन दोनों क्रांतियों को एक साथ जोड़ा जाता है तो माओ इसे कहते हैं पीपल्स रिवॉल्यूशन, यानी जनवादी क्रांति। तो जनवादी क्रांति का सिद्धांत आपसे पूछा जा सकता है। तो जनवादी क्रांति का सिद्धांत, जब साम्राज्यवादी ताकतों को उखाड़कर फेंका जाएगा, यानी राष्ट्रवादी और लोकतांत्रिक क्रांति इकट्ठी हो जाएगी, तो वो होएगी पीपल्स रिवॉल्यूशन। और यहां पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि माओ ने लोगों को क्रांति का आधार माना, पीपल्स को, जनशक्ति को क्रांति का आधार माना, और उन्होंने कहा युद्ध में हथियारों का अपना महत्व है पर वो निर्णायक नहीं है। फेमस कोटेशन माओ की, युद्ध में हथियारों का अपना महत्व है पर वो निर्णायक नहीं है, निर्णय मनुष्यों द्वारा किया जाता है, जड़ वस्तुओं द्वारा नहीं। माओ ने कृषक वर्ग को अपनी क्रांति का सूत्रधार नहीं माना है। अब देखो, कृषक वर्ग क्रांति जरूर करेंगे लेकिन क्रांति का सूत्रधार कृषक नहीं होंगे। माओ ने किसानों को संगठित करके अपना क्रांतिकारी राजनीतिक संगठन खड़ा किया। माओ ने क्रांति द्वारा गृह युद्ध भड़काया और गृह युद्ध भड़काकर सत्ता पर कब्जा करने का मार्ग अपनाने पर जोर दिया है और इसमें सर्वहारा वर्ग की भूमिका को महत्व दिया है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज जो मार्क्सिज्म से डिफरेंट इन्होंने बात की, इन्होंने बोला कि जो क्रांति है वो देहात से शुरू होगी, यानी गांव से शुरू होगी, क्योंकि गांव के अंदर ही मजदूर रहते हैं, गांव के अंदर ही कृषक रहते हैं। लेकिन शहरों के अंदर कौन रहते हैं? साम्राज्यवादी, उद्योगपति, पूंजीपति। यानी हमें क्या है, घेरा कहां से बनाना पड़ेगा? गांव से हमें क्रांति का घेरा बनाना पड़ेगा। और गांव, क्योंकि शहर जो है, शहर वो गांव से घिरा होता है, इसलिए पूंजीपतियों को घेरा जा सकता है गांव से। इसके साथ साथ इन्होंने क्रांति का आधार सर्वहारा वर्ग को ही नहीं माना है। अब सर्वहारा वर्ग क्या था? अगर आप बात करें मार्क्सिज्म में, मार्क्सिज्म में सर्वहारा वर्ग कौन था? वो थे मजदूर। लेकिन इसमें माओ ने चेंज किया कि सर्वहारा वर्ग के साथ साथ अन्य वर्गों का भी हमें सहयोग लेना है क्रांति करने के लिए। अन्य वर्ग कौन कौन से हैं? कृषक वर्ग, श्रमिक वर्ग, छोटे बुर्जुआ, छोटे बुर्जुआ यानी जो छोटे आपके पूंजीपति है जिनका शोषण बड़े पूंजीपतियों ने किया है, तथा राष्ट्रीय पूंजीपति। राष्ट्रीय पूंजीपति कौन है? राष्ट्रीय पूंजीपति वो पूंजीपति है जो साम्यवाद के साथ क्या रखते हैं, सहानुभूति रखते हैं और निर्धन कृषकों के साथ सहानुभूति रखते हैं, वो है राष्ट्रीय पूंजीपति। तो इन सबको मिलाकर हम क्रांति करेंगे, माओ ये कहते हैं। तो ये था इनका क्रांति का सिद्धांत। I hope आपको इनका रेवोल्यूशन का सिद्धांत अच्छी तरह समझ आया होगा। नेक्स्ट जो इनकी थ्योरी है वो है थ्योरी ऑफ कल्चरल रिवोल्यूशन।
दोस्तों, कल्चरल रेवोल्यूशन माओ का एक प्रमुख सिद्धांत है और बहुत ही इंपॉर्टेंट इनका ये सिद्धांत है। सबसे पहले आपको कल्चर को समझना पड़ेगा, उसके बाद आपको कल्चरल रेवोल्यूशन को समझना पड़ेगा। अगर आप कल्चर को समझना चाहते हैं तो कल्चर में भी दो प्रकार के कल्चर आपको समझने पड़ेंगे, एक सोशल कल्चर और दूसरा पॉलिटिकल कल्चर। तो कल्चर के ऊपर मेरी वीडियो है पॉलिटिकल कल्चर, उसको आप समझ लीजिए, उसके बाद आपको माओ का कल्चरल रेवोल्यूशन इजीली समझ आ जाएगा। तो बेसिकली आपको मैं कल्चरल रेवोल्यूशन के बारे में बताऊं तो कल्चरल रेवोल्यूशन होता क्या है दोस्तों। कल्चर होता है किन्हीं चीजों में, हमारी किन्हीं वैल्यूज में, किन्हीं चीजों में, किन्हीं फैक्ट्स में, किन्हीं मिथ्स में हमारा जो विश्वास होता है, जो पीढ़ी दर पीढ़ी चला रहता है, उसे कहा जाता है कल्चर। पॉलिटिकल कल्चर का मतलब होता है जो पॉलिटिकल सिस्टम बना हुआ है, जैसे इंडिया में डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल कल्चर है, उसमें लोगों का विश्वास, सरकार में लोगों का विश्वास, सरकार जो भी करे उसमें विश्वास करना, उसको एज अ वैल्यू, उसको वैल्यू की तरह हमने स्वीकार करना, वो है हमारा culture, political culture. Cultural revolution से माओ का क्या मानना था? इनका मानना था कि अब हमने यहाँ पे पॉलिटिकल रेवोल्यूशन तो कर ली है, राजनीतिक क्रांति कर ली है, साम्राज्यवाद को उखाड़कर हमने फेंक दिया है, हमने डेमोक्रेटिक रेवोल्यूशन भी कर दी है, सामंतवाद को भी उखाड़कर हमने फेंक दिया है, लेकिन ये ज्यादा समय तक स्थायी नहीं रहने वाला है जब तक लोगों के बीच इस वैल्यू को हम नहीं पहुंचाएंगे कि साम्यवाद सबसे बेटर है। इस वैल्यू को लोगों तक पहुंचाना पड़ेगा कि साम्यवाद, कम्युनिज्म सबसे बेटर है। माओ की शिक्षा को लोगों तक पहुंचाना पड़ेगा और लोग उसको माने भी। ये है इनका कल्चरल रेवोल्यूशन। अब इसको शॉर्टकट में आपको समझाता हूं। 1958 में क्या होता है, माओ ने लंबी छलांग एक प्रोग्राम शुरू किया जिसमें देश का तेजी से आर्थिक विकास इन्होंने करना था, ठीक है। वो फेल हो जाता है, उसके बाद 1966 में, 1966 में इन्होंने सांस्कृतिक क्रांति का नारा दिया और इन्होंने इसमें क्या लक्ष्य रखे, इन्होंने लक्ष्य रखे जो माओवाद है उसको आम आदमी तक पहुंचाना, माओ की जो शिक्षाएं हैं उसको आम आदमी तक पहुंचाना, उसके साथ साथ जो साम्यवाद है, साम्यवाद की शिक्षा लोगों के बीच पहुंचाना और लोगों के दिमाग में भर देना कि साम्यवाद ही सबसे बेटर है। जब तक लोगों के दिमाग में ये बात नहीं भरी जाएगी कि माओवाद या साम्यवाद सबसे बेटर है, तब तक ये स्थायी नहीं रहेगा। आने वाले टाइम में हो सकता है दोबारा से क्या हो जाए, पूंजीवाद या साम्राज्यवाद दोबारा से स्थापित हो जाए, जब तक लोगों के माइंड में ये बात ना भरी जाए। कल्चरल रेवोल्यूशन को सक्सेस किस तरीके से इन्होंने दिलाई, इन्होंने सबसे पहले तो अपने विचार जनता के बीच पहुंचाए। लाल जो आपके सुरक्षाकर्मी थे, जिन्हें रेड गार्ड बोला जाता था, ये कम्युनिस्ट के प्रचारक थे। इनके द्वारा इन्होंने क्या किया, सबसे पहले तो ये सांस्कृतिक क्रांति यानी माओ के विचार लोगों तक पहुंचाए। अब जो लोग इनका विरोध करते थे, माओ का विरोध करते थे, उनको इन्होंने मरवा दिया, मौत के घाट सबको उतार दिया। जिन लोगों ने माओ को स्वीकारा उन लोगों को एक्सेप्ट, जिन लोगों ने माओ को नकारा उनको मौत के घाट उतार दिया। इससे क्या हुआ, समाज के अंदर सिर्फ माओ के समर्थक बचे। अब माओ के समर्थक बचे तो कोई माओ के खिलाफ विचार उत्पन्न नहीं कर सकता था, कोई विचार प्रकट नहीं कर सकता था। उससे क्या हुआ, कल्चरल रेवोल्यूशन सक्सेसफुल हो गई। और इसका जो लक्ष्य था कल्चरल रेवोल्यूशन का, एक तो ब्यूरोक्रेसी ना पनप पाए चीन के अंदर, पहला लक्ष्य ये था। दूसरा लक्ष्य ये था कि सत्ता का केंद्रीकरण ना हो जाए, अथॉरिटी कहीं सेंट्रलाइज ना हो जाए, उसको रोकने के लिए कल्चरल रेवोल्यूशन में इन्होंने रखा था लोगों के विचार परिवर्तन करने का प्रमुख। दोस्तों एक टर्म पूछी जाती है चांडाल चौकड़ी। अब माओ का इससे क्या संबंध था, इसे इंग्लिश में बोला जाता है गैंग ऑफ फोर। दोस्तों ये जो चांडाल चौकड़ी थी इसमें चार लोग थे, जियांग क्विंग, झांग चुनकियो और वेन्युआन और वांग हांगवेन। ये चार लोग इसमें थे और इसका उद्देश्य था माओ की जो कल्चरल रेवोल्यूशन थी उसको लागू करना, ठीक है। और इन चारों के ऊपर माओ की मृत्यु के बाद आपराधिक मुकदमा भी चला था। इस समूह के विघटन को माओ-त्से-तुंग की सांस्कृतिक क्रांति का अंत माना जाता है। जब ये चांडाल चौकड़ी खत्म हुई, चार लोगों जैसे ही खत्म हुआ वैसे ही कल्चरल रेवोल्यूशन का एंड माना जाता है। I hope आपको माओ की कल्चरल रेवोल्यूशन समझ आ गई होगी। अब जो हमारा नेक्स्ट इसमें टॉपिक है वो है न्यू डेमोक्रेसी। तो न्यू डेमोक्रेसी माओ ने बुक भी लिखी है और इनका ये विचार भी है, इसको समझ लेते हैं। फ्रेंड्स, नवीन लोकतंत्र की अवधारणा यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लोकतंत्र कब स्थापित होगा? लोकतंत्र क्रांति के बाद स्थापित होगा। अब देखो 1949 में जो क्रांति हुई उसके बाद क्या होगा, लोकतंत्र स्थापित होगा। लेकिन कार्ल मार्क्स क्या बोलते थे, क्रांति के बाद क्या आएगा, सर्वहारा की तानाशाही। माओ यहां पे बिल्कुल ऑपोजिट बोलते हैं, जब हम क्रांति करेंगे, क्रांति के बाद क्या है, हम न्यू डेमोक्रेसी की स्थापना करेंगे। अब न्यू डेमोक्रेसी क्या है, न्यू डेमोक्रेसी और सर्वहारा वर्ग की तानाशाही में अंतर क्या है वो समझ लेते हैं। सर्वहारा की तानाशाही में क्या होता था, वहां पे सिर्फ क्या है, मजदूरों की तानाशाही थी।
ठीक है, मजदूरों की ही तानाशाही थी। लेकिन न्यू डेमोक्रेसी में मजदूरों की तानाशाही नहीं होगी। न्यू डेमोक्रेसी में पूंजीपतियों को भी साथ लेके चला जाएगा, श्रमिकों को भी साथ लेके चला जाएगा, कृषकों को भी साथ लेके चला जाएगा। यानी नवीन डेमोक्रेसी में मजदूरों की तानाशाही नहीं होगी मार्क्स की तरह। लेकिन यह संक्रमणकालीन स्थिति होगी। जो नवीन डेमोक्रेसी है, जो न्यू डेमोक्रेसी है, वो संक्रमणकालीन एक परिस्थिति है, जैसे कि सर्वहारा वर्ग की तानाशाही क्या थी, संक्रमणकालीन। संक्रमणकालीन यानी कि ये कुछ टाइम के लिए न्यू डेमोक्रेसी रहेगी, उसके बाद ये खत्म होकर साम्यवाद में परिवर्तित हो जाएगी, साम्यवाद में ये कन्वर्ट हो जाएगी, जैसे कि मार्क्सवाद में सर्वहारा की तानाशाही साम्यवाद में परिवर्तित होनी थी। माओ ने न्यू डेमोक्रेसी का सिद्धांत क्यों अपनाया? इन्होंने बोला कि अगर मजदूरों की तानाशाही होगी और पूंजीपतियों को आप खत्म कर दोगे तो देश का विकास कैसे होगा? ये पूंजीपति ही तो है जो प्रोडक्शन करते हैं, ये पूंजीपति ही तो है जो देश का विकास कर सकते हैं। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने बोला कि हम मिश्रित अर्थव्यवस्था अपनाएंगे न्यू डेमोक्रेसी में। मिश्रित अर्थव्यवस्था का मतलब है कि समाजवाद भी होगा और यहां पे पूंजीवाद भी होगा, बड़े बड़े उद्योग भी होंगे और छोटे मोटे मजदूर किसान सभी साथ मिलकर काम करेंगे। ये है न्यू डेमोक्रेसी का सिद्धांत। न्यू डेमोक्रेसी के अंदर आपको विचित्र लगेगा, अजीब लगेगा, न्यू डेमोक्रेसी के अंदर प्रभुत्व पूंजीपतियों का होगा। न्यू डेमोक्रेसी के अंदर प्रभुत्व जो होगा वो पूंजीपतियों का होगा, क्योंकि पूंजीपतियों के पास दिमाग है, पूंजीपतियों के पास मशीनें हैं और प्रोडक्शन की फोर्स उनके पास है। लेकिन इसमें जो आपका साम्यवादी दल होगा, छोटे मोटे कृषक होंगे, वो क्या करेंगे, वो साम्यवादी व्यवस्था की पृष्ठभूमि तैयार करेंगे। अब देखो, प्रभुत्व तो पूंजीपतियों के पास है, लेकिन व्यवस्था इस प्रकार की बनाई जाएगी जिसमें क्या होगा कि साम्यवाद लाने के लिए प्रयास किए जाएंगे। पूंजीवाद के अंदर भी राष्ट्रीय पूंजीवादी होंगे। राष्ट्रीय पूंजीवादी वो पूंजीवादी है जो समाजवाद में विश्वास रखते हैं, ठीक है। तो पूंजीवादी क्या करेंगे, पूंजीवादी भी साम्यवाद को लाने के लिए प्रयत्न करेंगे। और जब पूंजीपति, कृषक, मजदूर, ये सब लोग इकट्ठे होकर साम्यवाद को लाने की कोशिश करेंगे नवीन डेमोक्रेसी के अंदर, न्यू डेमोक्रेसी के अंदर, तभी साम्यवाद की स्थापना हो सकती है। ये हवा में कोई इसकी स्थापना नहीं होने वाली है। ये कॉन्सेप्ट था न्यू डेमोक्रेसी का। I hope आपको समझ आ गया होगा। इसमें सभी वर्ग एक साथ मिलकर काम करेंगे। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है डेमोक्रेटिक डिक्टेटरशिप, यानी लोकतंत्र भी है और अधिनायकवाद भी है।
अब देखो, माओ ने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो का घोषणा पत्र था उसको पढ़ा और उसमें से एक चीज इन्होंने ली कि जो राज्य होता है, राज्य एक वर्ग विशेष लाइक पूंजीपति का एक शोषण का साधन है, पूंजीपति राज्य के द्वारा मजदूरों का शोषण करते हैं। ये उन्होंने सेंटेंस लिया और इसके आधार पर उन्होंने लोकतंत्रीय अधिनायकवाद का कॉन्सेप्ट नवीन डेमोक्रेसी या न्यू डेमोक्रेसी के अंदर दिया है। अब इसमें होगा क्या, पूंजीपति भले ही प्रभुत्व में है, पूंजीपति के पास भले ही पावर है, लेकिन वो दूसरे वर्ग का शोषण नहीं कर सकता है। न्यू डेमोक्रेसी में क्या है, पूंजीपति के पास पावर है लेकिन वो दूसरे वर्ग का शोषण नहीं कर सकता है। अगर पूंजीपति दूसरे वर्ग का शोषण करेगा तो डिक्टेटरशिप बन जाएगा राज्य, डिक्टेटरशिप बन जाएंगे साम्यवादी। और जो लोग, जो पूंजीपति मजदूरों का, गरीबों का, कृषकों का शोषण करेगा उसको डिक्टेटरशिप के तहत खत्म कर दिया जाएगा। यही माओ की सांस्कृतिक क्रांति में 1966 में हुआ। जो लोग शोषण कर रहे थे और जिन लोगों ने साम्यवाद को नहीं माना उन लोगों को जान से मार दिया गया कल्चरल रेवोल्यूशन के द्वारा, या फिर उनका ब्रेन वॉश कर दिया गया, उनका माइंड डाइवर्ट कर दिया गया। तो यह है लोकतंत्रीय अधिनायकवाद। इसको अगर एक लाइन में आपने समझना हो तो जो माओ की न्यू डेमोक्रेसी थी, क्रांतिकारी साम्यवादियों के लिए लोकतंत्र था और क्रांति विरोधियों के लिए अधिनायकवाद। यानी जो क्रांति का समर्थन कर रहे थे, शोषण का जो विरोध कर रहे थे, उनके लिए ये क्या था, लोकतंत्र, और जो क्रांति का विरोध कर रहे थे उनके लिए था ये अधिनायकवाद। नेक्स्ट इसमें टॉपिक है डेमोक्रेटिक सेंट्रलिज्म। अब देखिए, राज्य एक बहुत बड़ी संस्था होती है। राज्य को क्या है, राज्य को नीचे इकाइयों में बांटा जाता है। जैसे भारत की अगर बात करें तो भारत एक राज्य है, इसको 29-28 स्टेट्स के अंदर डिवाइड किया गया है। वैसे ही चाइना के अंदर भी होना था। तो इन्होंने क्या बोला कि नवीन जो हमारा लोकतंत्र होगा, न्यू डेमोक्रेसी जो हमारी बनेगी, उसमें हम लोकतंत्रीय केंद्रवाद यानी डेमोक्रेटिक सेंट्रलिज्म को अपनाएंगे। इससे होगा क्या, जो प्रांत है वो अपने स्वार्थों की पूर्ति नहीं कर पाएंगे, वो सारे के सारे किसके अधीन रहेंगे, सेंटर के अधीन रहेंगे। और सेंटर हमेशा जो पॉलिसी बनाएगा वो जनहित में बनाएगा। ऐसा नहीं है कि अगर चाइना के अंदर 30 राज्य छोटे अंदर बना दिए और हर राज्य अपनी तानाशाही करे या फिर डिक्टेटरशिप अपनी करे, तो डिक्टेटरशिप वो अपनी नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके ऊपर दबाव किसका रहेगा, उसका दबाव रहेगा सेंटर का। सेंटर मजबूत रहेगा और सेंटर ही सभी स्टेट्स को क्या है,
पावर्स देगा। तो ये था डेमोक्रेटिक सेंट्रिज्म। नेक्स्ट टॉपिक है लंबी छलांग का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ ग्रेट लीप्स। दोस्तों theory of great leaps forward यानी लंबी छलांग का सिद्धांत बेसिकली इकोनॉमिक ग्रोथ के साथ जुड़ा हुआ था। माओ क्या चाहते थे, 1958 में उन्होंने एक प्लान, एक उन्होंने मिशन शुरू किया लंबी छलांग। वो चाहते थे कि हमने जल्दी से जल्दी अपना औद्योगिक विकास करना है और इकोनॉमिक विकास हमने करना है। उन्होंने एक नारा दिया था और वो नारा था तीन वर्ष के कठोर परिश्रम द्वारा 1000 वर्ष का सुख प्राप्त करना। यानी 3 वर्षों के अंदर इतना ज़्यादा औद्योगिक विकास कर लेना, इतना ज़्यादा हमने लघु, मध्यम और बड़े हमारे उद्योग है उसमें इतना ज़्यादा विकास कर लेना कि 1000 साल तक हम क्या कर पाए, आराम कर पाए। लेकिन ये सफल नहीं हो पाया उनका प्रोग्राम। इसके असफल होने के पीछे बहुत सारे कारण थे। मेन कारण, उन्होंने बहुत बड़ा ये लक्ष्य ले लिया था 3 साल के अंदर 1000 साल का सुख पाना। उसके बाद 1959 से लेके 1961 तक चीन में भयंकर अकाल पड़ा, बाढ़ें आई, महामारी फैल गई और लंबी छलांग मारकर आगे बढ़ने का सपना माओ का टूट गया। उसके बाद 1962 में इंडिया पाकिस्तान के बीच वॉर होता है, वो भी एक ड्रॉबैक का कारण रहा कि माओ त्से तुंग ये लंबी छलांग नहीं लगा पाए और ये फेल हो गया 1958 के अंदर। नेक्स्ट जो थ्योरी है ये है थ्योरी ऑफ ह्यूमन वर्शिप। दोस्तों माओ व्यक्ति पूजा के प्रतिष्ठापक हैं, यानी उन्होंने व्यक्ति पूजा को उचित माना है। एक तरफ तो उन्होंने नारा दिया था कि सैकड़ों फूलों को एक साथ खिलने दो, दूसरी तरफ उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने कल्चरल रेवोल्यूशन को लागू कर दिया। अब सैकड़ों फूलों को खिलने दो, let the 100 flower blossom या ब्लूम, ये उन्होंने सिद्धांत दिया था। कहने का मतलब है देश के अंदर जो 100 प्रकार की विचारधाराएं उत्पन्न हो रही है सभी को उत्पन्न होने दो, ठीक है। लेकिन साथ में उन्होंने कल्चरल रेवोल्यूशन के अंदर क्या कर दिया, साम्यवादी विचारों का प्रसार करना शुरू कर दिया। और 1966 की जो सांस्कृतिक क्रांति थी उसके अंदर क्या किया, माओ को देवता बना दिया। माओ को क्या है, देवता बना दिया, घर घर में उसकी पूजा होने लगी। माओ की जो शिक्षाएं हैं उसको लोगों ने वेदों की तरह मानना शुरू कर दिया। जो बातें वेदों में लिखी है वैसे ही माओ की बातों को वो मानने लगे। भगवान से ज्यादा भरोसा उनको माओ की बातों पे होने लगा। उनकी कुछ प्रमुख शिक्षाएं, जैसे कि उन्होंने बोला युद्ध में मनुष्य और शस्त्र की तुलना में मनुष्य का अधिक महत्व है, क्योंकि युद्ध के निर्णायक मनुष्य है, शस्त्र नहीं। तो लोगों ने वेद मंत्र की तरह इसको माना कि मनुष्य ही सब कुछ है, शस्त्रों से कुछ नहीं होता है अगर मनुष्य के पास अक्ल नहीं है।
उसके बाद दूसरी शिक्षा, सेना में राजनीति को अन्य सैनिक कार्यों की तुलना में प्राथमिकता देनी चाहिए। यानी सेना में क्या है, राजनीति को अन्य सैनिक कार्यों की तुलना में प्राथमिकता देनी चाहिए। नेक्स्ट है, माओवाद ही सच्ची राजनीति व अर्थशास्त्र है, इसलिए माओवाद को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। माओवाद ही सच्चा आदर्श है, जीवन में व्यवहारिक ज्ञान को सैद्धांतिक ज्ञान की तुलना में प्राथमिकता देनी चाहिए। इस प्रकार के कुछ वाक्य थे जो घर घर में लोगों को पढ़ाए गए, घर घर में माओ की संहिता बांटी गई, माओ की किताबें बांटी गई और व्यक्ति पूजा का सिद्धांत यहां से उत्पन्न होता है। नेक्स्ट है हमारा विचार की स्वतंत्रता का सिद्धांत, theory of freedom of thought. ये भी हमारे माओ ने 1957 में जनता को स्वतंत्र चिंतन एवं आलोचना करने के अधिकार की दृष्टि से एक बहुत ही आकर्षक नारा दिया। ये नारा था, सैकड़ों फूलों को एक साथ खिलने दो और सैकड़ों विचारधाराओं को जूझने दो। Let 100 flowers bloom together and let 100 schools of thought contend. Mao ने विचार स्वतंत्रता को महत्व देकर साम्यवाद की कमियों का पता लगाने का प्रयास किया था। यानी उन्होंने जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन दी थी उससे उन्होंने क्या करना था, उन्होंने सिर्फ ये पता लगाना था कि साम्यवाद के अंदर क्या कमियां हैं। उन्होंने बुद्धिजीवियों और उदारवादियों से भी सहयोग प्राप्त करने के लिए ये नारा दिया था। लेकिन उन्होंने क्रांति विरोधी तत्वों, सामंतवादियों, पूंजीवादियों और प्रतिक्रियावादियों से ये अधिकार छीन लिया कि वे स्वतंत्र विचार रख सकें। अब समझे, अपने से विरोधी विचारधारा रखने वालों को विचार की स्वतंत्रता नहीं दी जाती है। यानी विचार की स्वतंत्रता दो तरफी है। एक तरफा जो तो साम्यवाद का समर्थन कर रहे हैं वो अपने विचारों को खुलकर रख सकते हैं, लेकिन जो सामंतवादी है, पूंजीवादी है, प्रतिक्रियावादी है, जो साम्यवाद की आलोचना कर रहे हैं, उनको अपने विचार रखने की बिल्कुल भी आजादी नहीं है। और जो विरोध में विचार प्रकट करेगा उसे सीधा मौत के घाट उतार दिया जाएगा। तो ये थी विचार स्वतंत्रता की अभिव्यक्ति, सॉरी, विचार स्वतंत्रता का सिद्धांत। नेक्स्ट टॉपिक है थ्योरी ऑफ इंपीरियलिज्म। साम्राज्यवाद के बारे में उनका क्या विचार था। दोस्तों, साम्राज्यवाद के बारे में माओ ने पूरे विश्व को दो भागों में बांटा। एक ताकत थी साम्राज्यवादी ताकत और दूसरी थी साम्राज्यवाद विरोधी ताकत। साम्राज्यवादी ताकत के अंदर इसने अमेरिका और उसके साथ वाले सभी देश, यूरोपीय देश जो अमेरिका का साथ दे रहे थे, और दूसरे थे साम्राज्यवादी विरोधी जिसके अंदर रूस, चीन और पूर्वी यूरोप।
ये सारे के सारे देश क्या थे? ये थे साम्राज्यवाद विरोधी देश। और इन दोनों के अलावा अगर कोई तीसरा गुट बनता है, अब देखिए एक था अमेरिका जो कि पूंजीवादी था, दूसरा था रूस जो कि साम्यवादी था। इन दोनों गुटों के अलावा अगर विश्व में कोई तीसरा गुट बनता है तो उसका कोई भी महत्व नहीं है। यानी नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की इन्होंने यहां पे कड़ी आलोचना की थी। इस सिस्टम के अंदर जिन लोगों ने रूस का साथ नहीं दिया उन लोगों को इन्होंने पागल कुत्ते, रेविंग डॉग्स और भाड़े के टट्टू यानी हेयरलिंग्स आदि नामों से पुकारा। यानी जो लोग तटस्थता की नीति अपनाते थे, गुट निरपेक्षता की नीति अपनाते थे, भारत भी उसमें था, इन लोगों को उन्होंने गाली देना शुरू किया और इन्होंने लिखा तटस्थता धोखे की टही है और तीसरे गुट का कोई औचित्य नहीं है। इसका स्पष्ट संकेत भारत की गुट निरपेक्ष नीति की तरफ था। माओ का जो ये साम्राज्यवाद का सिद्धांत था ये संकीर्ण स्वार्थों पर आधारित था। अब देखो माओ एक और युद्ध को प्रोत्साहन करता है, इंटरनेशनल वॉर को भी प्रोत्साहित करता है। That's mean अंतर्राष्ट्रीय युद्धों के द्वारा वो क्या करना चाहता है, वो साम्राज्यवाद ही तो स्थापित करना चाह रहा है। और दूसरी ओर अमेरिका जैसे देशों को वो साम्राज्यवादी कहता है। तो बिल्कुल इसके बीच अंतर्विरोध है, कॉन्ट्रडिक्शन है। लास्ट जो टॉपिक इसमें हमारा है ये है थ्योरी ऑफ कॉन्ट्रडिक्शन यानी अंतर्विरोधों का सिद्धांत। तो ऑन कॉन्ट्रडिक्शन इन्होंने बुक भी लिखी है, उसके अंदर इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि कॉन्ट्रडिक्शन से इनका क्या मतलब है। अब दोस्तों जो माओ का अंतर्विरोध का नियम है ये मार्क्स की डायलेक्टिकल मेथड जैसा ही है, सेम वही है। जैसे माओ बोलते हैं पहले थीसिस आता है, फिर एंटीथीसिस उसके विरोध में आता है, फिर थीसिस और एंटीथीसिस में क्या होता है, संघर्ष होता है और उससे एक नया विचार सिंथेसिस उभर कर आता है। वैसे ही इन्होंने बोला जो अंतर्विरोध का सिद्धांत है उसमें क्या होगा कि एक विचार के खिलाफ दूसरा विचार आएगा ही आएगा, एक विचार का एक विचार के खिलाफ दूसरा विचार आएगा और दोनों विचारों के बीच क्या है, टक्कर होगी और जो बेटर विचार होगा वो आगे चलकर हमारे सामने फाइनल रिजल्ट हमारे सामने आएगा। ठीक है, लेकिन अंतर्विरोधों का जो सिद्धांत कार्ल मार्क्स का है, तो कार्ल मार्क्स बोलते हैं जो सिंथेसिस कम्युनिज्म बन के हमारे सामने आएगा उसमें अंतर्विरोध खत्म हो जाएंगे, उसमें क्लासलेस, उसमें स्टेटलेस, उसमें किसी भी प्रकार का शोषण नहीं होगा, किसी भी प्रकार का मतभेद नहीं होगा कम्युनिज्म में, कार्ल मार्क्स ऐसे बोलते हैं। लेकिन माओ बोलते हैं जो कॉन्ट्राडिक्शन है ये कॉन्टिन्यूस है, कॉन्ट्राडिक्शन कभी भी खत्म नहीं होंगे, भले ही साम्यवाद आ जाए या फिर कोई भी बेटर से बेटर आपके पास व्यवस्था आ जाए, लेकिन कॉन्ट्राडिक्शन समाज में बने ही रहेंगे।
अंतर्विरोधों को माओ बहुत ही अच्छा मानता है, इन्हें कोई बुरा नहीं मानता है। फॉर एग्जाम्पल माओ कहते हैं एक नीति को हम लागू करते हैं, ठीक है, एक नीति को हमने लागू किया, अगर वो नीति गलत है तो उसका विरोध किया जाना चाहिए। जब एक नीति का विरोध होगा, कॉन्ट्राडिक्शन होगा नीतियों के बीच, तभी तो हमें बेटर नीति मिल पाएगी, बेटर हमारे पास रूल बन पाएंगे। तो इन्होंने कॉन्ट्राडिक्शन को बहुत ही अच्छा माना है और कॉन्ट्राडिक्शन कभी भी खत्म नहीं होंगे। कॉन्ट्राडिक्शन को इन्होंने दो प्रकार का माना है। पहले टाइप का विरोध है सामंजस्यशील विरोध। सामंजस्यशील विरोधों का मतलब है जो विरोध जनता के बीच होता है, जो विरोध जनता के मध्य होता है उसे इन्होंने बोला सामंजस्यशील विरोध, जिनकी समस्या का समाधान आसानी से किया जा सकता है बिना किसी क्रांति के। और ये विरोध साम्यवाद में भी बने रहेंगे, ये विरोध कम्युनिज्म में भी बने रहेंगे माओ के अनुसार। दूसरे प्रकार का जो अंतर्विरोध है वो है गैर सामंजस्यशील विरोध। गैर सामंजस्यशील जो विरोध होते हैं वो शोषक और शोषितों के मध्य होता है, जिसे सुलझाने के लिए हिंसा की आवश्यकता होती है। यानी जैसे असामंजस्यशील विरोध का मतलब है लाइक पूंजीपति और श्रमिकों के बीच जो विरोध होता है उसके लिए क्रांति की जरूरत होती है, ठीक है। तो दो प्रकार के विरोधों की इन्होंने अंतर्विरोधों की बात की है। साथ में इन्होंने बोला जो अंतर्विरोध है वो सभी सोशल फॉर्मेशन में लागू होता है, सभी वर्गों पे लागू होता है, सभी व्यक्तियों में लागू होता है और मनुष्य अंतर्विरोधों को समाप्त नहीं कर सकते हैं, केवल इनकी दिशा बदल सकते हैं, ठीक है, अंतर्विरोधों की दिशा बदल सकते हैं। तो इस तरह माओ ने मार्क्स के वर्ग विहीन समाज की स्थापना में अंतर्विरोध समाप्त होने की बात का खंडन किया है और अंतर्विरोध या द्वंद्ववाद को शाश्वत प्रक्रिया माना है।
लास्ट एक इनका कॉन्सेप्ट बच गया है, वो है थ्योरी ऑफ कॉन्टिन्यूअस रिवॉल्यूशन, यानी निरंतर क्रांतियों का सिद्धांत। जैसे कि कार्ल मार्क्स बोलते थे कि श्रमिक क्या है, मजदूरों के खिलाफ क्रांति कर देंगे और श्रमिक जो है वो पूंजीपति के खिलाफ क्रांति कर देंगे और पूंजीपति खत्म हो जाएंगे, क्रांति खत्म। लेकिन माओ बोलते हैं कॉन्टिन्यूअस रेवोल्यूशन, यानी सतत क्रांति, निरंतर क्रांति की क्रांति कभी खत्म नहीं होती, क्रांति पूरे समय में चलती रहती है। लाइक आपने सबसे पहले है क्या है, साम्राज्यवाद के खिलाफ क्रांति लाई जिसे राष्ट्रीय क्रांति बोला गया, वो खत्म हो गई। उसके बाद आपने क्या लाई, देश के अंदर जो बचे हुए आपके फ्यूडल है उनके खिलाफ आप लोकतांत्रिक क्रांति लाएंगे। तो क्रांति चली हुई है, पहली क्रांति चली, फिर दूसरी क्रांति, उसके बाद क्या है, लोगों का माइंड भी तो चेंज करना है, लोगों के माइंड को भी चेंज करने के लिए क्रांति लानी पड़ेगी जो कि है कल्चरल रेवोल्यूशन। उसके बाद कोई और समस्या आएगी, उसको समाप्त करने के लिए भी हम रेवोल्यूशन लाएंगे, लाइक पंचवर्षीय योजना क्रांति लाएंगे, सैकड़ों फूल खिलने दो जैसी योजना, वो भी एक प्रकार की क्रांति है ये, ठीक है। और लंबी छलांग जैसा आंदोलन आपका, वो भी एक क्रांति है। यानी क्रांति एक पॉइंट पे खत्म नहीं होती है, एक पॉइंट पे शुरू नहीं होती है, क्रांति पूरे टाइम पे चली रहती है। सोशल सिस्टम में क्रांति निरंतर चली रहती है। यह है इनका थ्योरी ऑफ कॉन्टिन्यूअस रेवोल्यूशन का सिद्धांत।
I hope आपको इन थ्योरी से पता लग गया होगा कि माओवाद की बेसिक अजम्पशंस क्या है। जितनी भी मैंने ये आपको प्रिंसिपल, जितनी भी आपको थ्योरी बताई, ये माओ के विचार है और इसी को माओवाद कहा जाता है। तो अब आपको क्लियरिटी होगी ना माओ ना तो मार्क्सवादी है ना ही लेनिनवादी, बल्कि पूर्ण माओवादी है। माओ ने मार्क्सवाद लेनिनवाद से प्रेरणा तो ग्रहण की है, लेकिन विशुद्ध मार्क्सवाद का पोषण नहीं किया है। वह स्वयं साम्राज्यवाद का विरोध करते हैं और स्वयं अपना साम्यवादी प्रभाव विश्व में फैलाना चाहते हैं। माओ ने मार्क्स के द्वंद्ववाद को नया रूप देके इस प्रक्रिया को शाश्वत माना, यानी द्वंद्ववाद जो कि आपका थ्योरी ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन, ये उम्र भर चलती रहेगी। माओ ने शक्ति व युद्ध संबंधी विचार आधुनिक मानव समाज के लिए जो दिए हैं वो बहुत ज़्यादा घातक है, यानी।
चीन क्योंकि माओ के विचारों के आधार पर चलता है, तो माओ निशस्त्रीकरण का विरोधी था, इसलिए चीन ने हमेशा निशस्त्रीकरण के प्रति अपना उपेक्षा भरा रवैया अपनाया, जो कि मानवता के लिए शुभ संकेत नहीं है। माओ की शक्ति, हिंसा और वर्ग संघर्ष को जन्म देने वाली विचारधारा संपूर्ण मानवता का महाविनाश के कगार पर लाने के लिए पर्याप्त है। माओ का व्यक्ति पूजा का सिद्धांत विश्व समाज व मानवता के लिए सबसे बड़ा खतरा है। और माओ की मृत्यु के बाद चीन शांतिपूर्ण सह अस्तित्व की नीति में विश्वास करने लगा है, यानी उसने वही साम्राज्यवाद या फिर आप बोल सकते हैं साम्यवाद को विश्व में फैलाने की बात नहीं की, बल्कि हर देश का शांतिपूर्ण तरीके से रहना और उसके अस्तित्व को स्वीकार करना शुरू कर दिया। तो माओ के विचार चाइना में भी अब धीरे धीरे कम होने लगे हैं वैश्विक व्यवस्था के अनुसार। तो दोस्तों ये था माओ का एक कंप्लीट लेक्चर, जिसके अंदर माओ से रिलेटेड हमने सारे के सारे फैक्ट और कॉन्सेप्ट को कवर करने की कोशिश की। I hope आपके लिए ये वीडियो यूजफुल रहेगी। अगर अच्छी लगी है तो एक लाइक और एक शेयर तो बनता है। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.